हेलो फ्रेंट्स गुरु ग्यान अर्वेदा चैनल में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे चमेली फुल के फायदे के बारे में चमेली का फुल जब खिलता है तो अपनी खुस्पु से चारो तरफ के बाता बढ़न को महका देता है चमेली का फुल अपने आप में कई गुणों को शमेटे हुए है जहां एक और इसका परयोग सुगंदित वर चमेली के तिल बनाने में किया जाता है वहीं दूसरी तरफ इसका परयोग अवसधिय रूप में भी किया जाता है तो दोस्तो आए जानते हैं चमेली के चमतकारे गुण यानी फाइदे के बारे में तो जानने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए साथ ही घंटी को दबा दीजिए ताकि ऐसे ऐसे नए महत्पूर जनकारी आप सभी के पास सबसे पहले पहुंती रहे दोस्तो शीर दर्द में चमेली के पत्तों का इस्तमाल बहुत ही लवदायक माना जाता है चमेली के तीन पत्तों को गूल रोगन के साथ फीच ले और दोदो बुन नाग में टपकाने से सिर्दर्द में अराम मिलता है इसके अलावा चमेली के फूलों से मोतियबिंद से निजात पा सकते हैं मुतियबिंद के उप्चार के लिए चमेली के फूलों की 5-6 सफेद को मलपा खोडियों को लेकर इसमें थोड़ी सी मिश्री के साथ खरल लें और इसे आख की फूले यानि मुतियबिंद पर लगाएं इससे कोई दिनों में मुतियबिंद से निजात मिल जाती है इसके साथें बाद दोस में चमेली फायदेमन साबित होता है बाद दोस के कारण सरीर में अनेक तरह की बीमारियां होने लगती है बाद दोस से लकवा मासिक धर्म विकार आदी होने लगते हैं इन विकारों के इलाज के लिए चमेली के जड़ को पीछ लें और इसका लेप कर और तेल की मालिश करने से बाद दोस में बहुत जलला मिलता है। इसके लिए पंचवल, पटूल, निम्बूल, जम्बू, आम्र और चमेली के पत्तों का कड़ा बना लें। और इसे गरारा करने से मुह रूग जैसे मुह के छाले मसूरों से जूरी परसानियां आदी समस्याएं बिलकुल रूप से ठीक हो जाती है। अगले वीडियो में तब तक कीजिए ताकि उन्हें भी इस जनकारी का भरपूर ला मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक कीजिए। अगले जाती है। झाले वीडियो में घाले मिल सकी।